यह की एम्स की रिपोर्ट भी आ चुकी है ऐसे में क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जो ओडर था उसमें पुलिस को इंवेस्टिगेशन करने के लिए मना नहीं किया गया था क्या एक जो एम्स की रिपोर्ट सीबी आई पर सौती गई है वो फेवर आप मुंबई पुलिस की उस चीज को जस्टिफाइब करती है क्या मुंबई पुलिस इस केस को आगे इंवेस्टिगेशन करेगी मुंबई पुलिस का जो इंवेस्टिगेशन था ओंगोइंग इंवेस्टिगेशन था उसमें हमारे कूपर हॉस्पिटल और फॉरेंसिक एक्टिपर्स ने अपने रिपोर्ट दी थी जिसके बेसे पर आई का इंवेस्टिगेशन किया जा रहा था उनकी फाइंडिंग आप श्री राजपूत के परिवार में जाके हमारे फास तो उनका उनका किसी उपर आरोप नहीं है बिहार में उन्होंने एक फायर लाज़ किया वो भी सुसाइड का फायर था उसमें उन्होंने नहीं का के मैडर हुआ और उसमें कुछ लोगों को उसके लिए जावदार अबरे परिवार में उनका किसी उपर आरोप नहीं है बिहार में उन्होंने एक फायर लौज किया वो भी शुसाइड का फायर था उसमें उन्होंने नहीं का के मैडर हुआ और उसमें कुछ लोगों को उसके लिए जावदार अबेट्मेंट के लिए जावदार रखा था सिर में में अगंए और अपर जब बेंगेम्स स्शेच करने को Michal महा राष्ट्रु में 5 अच्छव फैक्ताय ने देखी थी उसके लाद अविट निधमॽ्झे कोटके जस्टिस ने अच्छब बार उस अग्स पर हमारा इंवेस्टिगेशन हमारे पास रहा गया लेकिन एसा आधेश दिया गया कि अगर हमारे इंवेस्टिगेशन के दौरान नोग रह्त Akbar करना पड़ेगा लेकिन अंवारे इसिजिगेशन अनुने रोका नहीं लेकिन हमें Пपिये जहां वन तो दो इंफ्टिगेशण पर ऊचित नहीं होगा हमने अभी पॉस का अपने पैको अपन रघी केशन बर इस वो रहा है मुल्स की और शिकिषा TV जाना में कुस्तत समयना चाहईंगा मुझसे सवाख मुझसे पूचए मातjas महाँ मुझसे कुच्छे में क्या सुषांग सिंग या सिश्टर साहिए तरी विलाउट प्रिस्क्रिप्शन जे वेटर्ज सुषांग सिंग दर्गर त्या सब्रबार वह नहीं अप्राइब उसके बारे में एक F.I.R. बैंड़ा प्रोलिस्टेशन में दाखिल हुआ था जो के उनकी बेहन के विरुथ ता दिल्ली के डॉक्टर के विरुथ था जिसने एक हॉस्पिल का रिकॉर्ड फोर्ज करके गल्ठ मेडिसन दी थी और वो हमने लेकिन F.I.R. दाखिल करते ही सुप्रिम कोड के आधिश्टा आधर करते हुए तुरंत हमने वो F.I.R. C.J. को उसी दिन चांसर करते हुए तुरं तो सामने आ रही है कि हगारों की संख्या में इस प्रकार के अकाउंट्स उससे भी ज्यादा निकलाए तो मुझे अश्चेर नहीं हुआ इन अकाउंट्स का इस्तेमाल किया जाना था मॉंबई पुलिस का नदाम खराब करने के लिए हमारे को मलाइन करने के लिए मुंबई मुंबई पुलिस एक बड़ी लड़ाई पॉविट से लड़ रही है छे हजार लोग मेरे पॉविट पॉजिटिव हुए 84 मेरे लोग शहीद हुए ऐसे समय मुंबई पुलिस को डिमॉडलाइज करने का प्रहतन कि शजयंतर का इस्सा था समझ नहीं आता इसके पीछे क्या कि राजे के पक्षण से आई टी से यामदे सहबागे असले से कही समोर लें हम आइडेंटिफाय करने का प्रोसीजर चल रहा है अभी में किसी को इसके बारे में ब्लेम नहीं बोचकता है सर तुमाला सवाट्ट की है कैमपेञ्ट फक्त मलाइन करना साथ ही जाने पूलवक सुरू करना ताल होता है अगर अकाउंट से किया जा रहा है तो उसका आर्थी है और जूटी खबरें फैलाई जा रही है गाली बनोच किया जा रहा है तो उसके पीछे और रुद्देश् में अभी तिक हमने बहुत से फेक कमस इडनेटिफाय किये हैं जिनका इस्तिमाल मुंबाइ पриз को टो लेंग को व्यूंग आप मंबाइ पीडा किया रहा था जा रहा था जोटी खबर फैली जा रहा था झाल्यू यह किसी मोटिवेटेड केंपेंड का हिस्सा थे एंड वेस्टिद इंट्रेस्ट के दवरा चलाई जा रहा था बहुत से अकाउंट्स अल्रडी इंडेंटिफाई हुए हैं जिनके बारे में हम उनके इन-डेफ अनलेसिस कर रहे हैं कौन लोग इनको चला रहे थे वास्तव मे हैं कौन लोग थे इनके पीछे वह मारी साइबर लैब उसके काम कर रही है और भी ऐसे अकाउंट इंटिफाई किये जा रहे हैं हजारों की संख्या में ऐसे अकाउंट्स हैं हम साइबर लैब के मारफ़र वी आर इंटच जो इसके फेस्बुक है इंस्टाग्राम है ट्वि क्या जो है कई एकाउंट जो है देश के बाहर विदेश्यों से भी ऑप्रेटेट हैं हो सकता है पॉसिबल है वह से चल रही है हमारी सोचल मीडिया प्लैटफॉर्म्स के मारफ़त से अवश्य के शक्यता है कि बाहर के पाउंट्स में हो सकते हैं कोई मोटिवेटेड लोग इसके पीछे हो सकते है जिसना से हात्रस में भी वह भा एक मोटिवेटेडरी प्रादे कि पीछे है Most俺 के बाहरे इंट्रेए इसके पिछे है मोटीवेड़ेद केंपें था